Abou Ben Adhem. This is the seventh poem of first year English. Abou Ben Adhem मुसलमानों का एक बहुत बड़ा आलिम रहा है माजी का। तो इसके बारे में एक पोयम लिखी गई है। जो पोयम लिखी है उसका नाम है हेनरी ली हंट। इसका पूरा नाम है हेनरी ली हंट, लेकिन हमारे बुक में जो लिखा गया है वो है ली हंट। तो सबसे पहले हम इस पोयम से पहले हम Abou Ben Adhem के बारे में जानते हैं कि ये कौन था, ये कहाँ का आलिम था और किस तरह का आलिम था, आए सुनते हैं। तो Abou Ben Adhem का जो नाम है बेसिकली वो है इब्राहिम बिन अधम। और जो इसकी जो पैदाइश हुई है वो एक बल्ख शहर है ईरान का, वहाँ पर ये पैदा हुआ था। और इनकी जो बादशाही थी वो अपने बाप दादा की तरफ से आती रहती थी। तकरीबन इन्होंने 400 साल तक ईरान पर हुकूमत की थी। उसके दादा, उसका बेटा, फिर Abou Ben Adhem ने हुकूमत की थी। तो ये बादशाह टाइप के इंसान थे, लेकिन सेंट भी थे, बुजुर्ग भी थे, आलिम भी थे। लेकिन they did not love to religion. पहले ये हुआ करता था कि वो अपने खुदा से वो दूर थे, अपने खुदा से मोहब्बत नहीं करते थे और उनकी नमाज रोज़े मतलब इबादत से दूर थे। लोगों की खिदमत तो करते थे लेकिन इबादत से दूर थे। तो अल्लाह ने उसको तीन बार मलाइक भेजकर उसको हिदायत दिलाना चाहा। उसको हिदायत दिलाने के लिए अल्लाह ताला ने तीन बार मलाइक को भेजा उसकी तरफ। तो पहली बार ऐसा हुआ कि जब Abou Ben Adhem अपने बेड पर सो रहा था तो ऊपर उसको चलने की आवाज़ आई। तो Abou Ben Adhem ने पूछा कि कौन है? तो उसने कहा मैं एक शख्स हूँ, अपने ऊँट की तलाश में आया हूँ। तो Abou Ben Adhem ने कहा अरे यहाँ पर ऊँट कैसा आएगा, यहाँ तो कुछ नहीं मिल सकता आपको, क्योंकि ये हमारी छत है, छत पर कैसे ऊँट आएगा।
तो उस शख्स ने कहा कि जबकि हमें इस छत पर ऊँट नहीं मिल सकता तो आप तो आपको खुदा ताला इस बिस्तर पर कैसे मिल सकता है।
ये जब बात सुनी तो Abou Ben Adhem अपने बेड से उठे और रूफ की तरफ चल पड़े। जब वहां पर पहुंचे तो उसने देखा कि कोई भी नहीं है। बेसिकली वो मलाइक था जो उसको ए, अल्लाह ताला के तरफ मुतवज्जह करना चाहता था।
और दूसरी
दूसरी बार क्या हुआ कि Abou Ben Adhem अपने दरबार में बैठा हुआ था तो एक मलाइक जो था, वो एक फरिश्ता जो था, वो किसी भी बंदे का एक लंबे जो बंदे का शक्ल करके उसके सामने आया और Abou Ben Adhem से कहा मुझे रहने के लिए जगह दो।
तो Abou Ben Adhem ने कहा ठीक है, हमारे मेहमान खाने में रह जाएं। तो Abou Ben Adhem से पूछा कि वहाँ पर पहले कौन रहते थे? तो उसने कहा मेरा बाप रहता था। उससे पहले कौन रहता था? तो उसने कहा मेरा दादा रहता था। तो उसने उस शख्स ने कहा ये तो आने जाने वाली जगह है, तो मैं यहाँ पर कैसे रह सकता हूँ? तो एक बात बोलकर ही वो गायब हो गया, क्योंकि वो मलाइक ही था। बेसिकली जो मलाइक हैं वो नूरी मखलूक हैं और हम हैं खाकी मखलूक जो मिट्टी से बने हैं। तो मिट्टी वाले मखलूक जो है वो नूरी मखलूक को नहीं देख सकती। तो वो जो मलाइक था वो एक इंसान का रूप बनाकर वो Abou Ben Adhem के सामने आया। तो मलाइक ने Abou Ben Adhem को एक पैगाम देना चाहा कि जो दुनिया है वो रहने की जगह नहीं है, बेसिकली तो आखिरत है, तो आखिरत की तैयारी करें। और तीसरी बार क्या हुआ था, बहुत वहाँ पर मशहूर इसकी कहानी है, लेकिन अफसोस जो आज के मुसलमान उससे अनअवेयर हैं, उनको पता ही नहीं है कि Abou Ben Adhem इतना बड़ा आलिम था। तो Abou Ben Adhem एक बार जंगल में जा रहा था शिकार के लिए, तो उसको एक हिरन नज़र आया। तो जब उसकी तरफ भाग दौड़ लगा दी तो उसको किल करें। तो जब काफ़ी वक्त उसके पीछे जाते रहे तो हिरन ने पीछे देखा और उसे इंसान की आवाज़ में कहा, तुम मुझे नहीं मारो वरना तुम भी नहीं बच सकोगे। तो Abou Ben Adhem ने इंसान की आवाज़ हिरन में से सुनकर बहुत हैरान और परेशान हो गया कि ऐसे कैसे हो सकता है। फिर उस हिरन ने उसकी तरफ भाग लगा दी। तो Abou Ben Adhem भी अपने घोड़े पर सवार होकर इतने पीछे भागा और सीधा आकर अपने बादशाही वाले जगह पर रुका और वहाँ से अपना सामान लेकर उस बादशाही को छोड़कर दूसरे शहर मुंतकिल हो गया। और वहाँ पर जो दूसरे शहर का एक गार था वहाँ पर रहता था। और हफ्ते के सात दिनों में से छः हफ-, छः दिन तो वो सिर्फ इबादत करता रहता था और एक जुमे का दिन निकलता था और लकड़ियों को इकट्ठा कर शहर में सेल करके वो अपना गुजारा करता था और वहाँ पर नमाज भी पढ़कर वापस फिर गार में आ जाता था। तो ये वहाँ पर तकरीबन दस साल वहाँ पर रहा। ये तकरीबन दस साल का अरसा वहाँ पर उसने ऐसे गुजारा इबादत में। तो जैसे ही Abou Ben Adhem मशहूर हो गए कि ये एक बड़ा आलिम है, बड़ा बुजुर्ग है जो इस गार में रहता है, तो लोग उस गार के आने की तरफ लग गए। तो बेसिकली ये आलिमों की आदत होती है, जो भी बुजुर्ग होते हैं मुसलमान, तो वो क-, अकेला ही तन्हाई पसंद करते हैं, वो लोगों का हुजूम पसंद नहीं करते हैं। मगर ये ड्रामेबाजी वाली मौलवी होते हैं ना, वो ही हुजूम को पसंद करते हैं कि उनकी तारीफ करें, उसका ये वो ड्रामाबाजी, मतलब ये झूठे आलिम जो होते हैं। ये तो Abou Ben Adhem सच्चा आलिम था, तो ये उनको लोगों का हुजूम पसंद नहीं था। तो रातों रात वो क्या हो गया, वहाँ से हज की तरफ चल पड़ा।
दस साल गार में रहे। फिर वहाँ से जब लोगों को पता चला कि एक तरह बड़ा आलिम यहाँ पर मुकीम है तो उसको पसंद ना आया और वहाँ से हज की तरफ मक्के की तरफ जाने लगा। जब मक्के जा रहा था तो तकरीबन उसको बीस साल लगे जाने के लिए। अब बीस साल ये तो मुमकिन ही नहीं है, लेकिन ये Abou Ben Adhem क्या करता था, हर दस कदम चलता था और फिर बैठकर दो नफिल नमाज पढ़ता था, दो रकातें नफिल नमाज अदा करता था। तो इस तरह अदा करते हुए करते हुए तकरीबन ईरान से मक्के पहुंचते हुए उसको बीस साल लगे। और जब वहां पर हज अदा किया तो वहां पर ही वफात पा गया। तो उनको एक आसमान से आवाज़ आई कि आज आपका एक बड़ा आलिम जो था, बड़ा मुअल्लिम था, वो रुखसत हो गया है। तो ये था Abou Ben Adhem. अब इसकी जो इस अब हमारे पास जो पोयम है उसकी कहानी सुनते हैं कि वो उस कहानी में क्या कहता है। तो इस, इस पोयम की हमारे पास जो स्टोरी है इसकी कहानी कुछ इस तरह थी कि Abou Ben Adhem एक रात अपने कमरे में सो रहा था तो उसके कमरे में बहुत बड़ी रोशनी हो गई। तो Abou Ben Adhem ने उठकर तो देखा तो क्या है कि सामने एक पुरनूर जो हसीन शख्सियत बैठी हुई थी और वो कुछ अपने सुनहरी किताब में लिख रही है। तो Abou Ben Adhem ने पूछा कि क्या लिख रहे हो? तो उसने जवाब दिया कि मैं उनके नाम लिख रहा हूँ जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। तो Abou Ben Adhem ने पूछा क्या इसमें मेरा नाम भी है? तो उसने कहा नहीं। तो Abou Ben Adhem ने फिर उससे दोबारा रिक्वेस्ट की कि मेरा नाम भी लिख दें। तो फरिश्ते ने कुछ अपने किताब में लिखा, फिर गायब हो गया। फिर जब अगली रात हुई तो फिर वो आया और फिर जो Abou Ben Adhem था वो उठा अपने नी, गहरी नींद से और मलाइक से कहा कि क्या मेरा नाम उन बंदों में है जो अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करते हैं? कि तो मलाइक ने कहा कि जी हाँ, आपका नाम तो सबसे पहले है। तो ये इसका थीम है बेसिकली। बेसिकली जो ये पोयम है इसका थीम जो है बिल्कुल ऐसा ही है जैस, जैसे कि हमने मैट्रिक में वॉइस ऑफ गॉड पढ़ा था। तो इंसानियत की खिदमत करना ही असल इबादत है। तो ये इसका थीम है। आइए अब पोयम की तरफ चलते हैं, उसकी ट्रांसलेशन की तरफ चलते हैं। Abou Ben Adhem may his tribe increase. Abou Ben Adhem खुदा करे कि उसका कबीला बढ़ता रहे। Awoke one night from a deep dream of peace. एक रात वो गहरे अमन वाले ख्वाब से उठे। And saw within the moonlight in his room. और देखी अपने कमरे में चांदनी की रोशनी। Making it rich and like a lily in a bloom. जो उसे मुनव्वर कर रही थी जैसे कि खुला हुआ नरगिस का फूल।
अब इसमें वही स्टोरी बयान की गई है कि Abou Ben Adhem ये इसको दुआ कर दी गई है कि खुदा करे उसका कबीला बढ़ता रहे, उसको नज़र ना लगे। और एक रात वो अपने गहरे अमन वाले ख्वाब से उठे, मतलब अपने नींद से उठे और अपने कमरे में क्या चांदनी वाली रोशनी देखी। मकसद जो चांद वाली रोशनी होती है वो अपने उसके कमरे में मौजूद थी। वो उसको ऐसे रोशन कर रही थी जैसे कि जैसे कि नरगिस का फूल सब फूलों को रोशन करता है, ऐसे ही वो जो रोशनी थी वो उस कमरे में मुनव्वर कर रही थी सारे कमरे को। An angel writing in a book of gold, एक फरिश्ता जो सुनहरी किताब में लिख रहा था। Exceeding peace had made Abou Ben Adhem bold, बढ़ती हुई खामोशी ने Abou Ben Adhem को बहादुर बना दिया था। And to the presence in the room he said, और कमरे में उस फरिश्ते से कहा, What writest thou, आप क्या लिख रहे हैं? The vision raised its head, फरिश्ते ने अपना सर उठाया। अब यहाँ पर जो Abou Ben Adhem ने क्या सामने देखा कि एक फरिश्ता है जो सुनहरी किताब अपने पास है, उसके पास है और वो अपनी किताब में कुछ लिख रहा है कुछ, और वहाँ पर इतनी तो सन्ना इतना तो सन्नाटा था कि Abou Ben Adhem बहादुर हो गए कि ये कोई मसला नहीं है, वो बहादुर हो गई। और उस फरिश्ते से मुखातिब होकर कहा कि ये फरिश्ते आप क्या लिख रहे हैं? तो फरिश्ते ने जब अपना सर उठाया, and with a look made of all sweet accord, और प्यारे अंदाज से देखा, answered the names of those who love the Lord, जवाब दिया उनके नाम जो खुदा से मोहब्बत करते हैं। And is mine one? Said Abou. नहीं, not so. Abou Ben Adhem ने पूछा क्या मेरा नाम उस किताब में है? तो जवाब दिया नहीं। Replied the angel. Abou spoke more low, फरिश्ते ने जवाब दिया तो Abou Ben Adhem ने मजीद धीमे लहजे में कहा। अब जब उससे सवाल किया कि क्या लिख रहे हो, तो फरिश्ते ने अपना सर उठाया और उसको जवाब दिया कि उन लोगों को मैं नाम लिख रहा हूँ जो खुदा से मोहब्बत करते हैं। Those persons who love the Lord, I write the names of those persons. तो ये जवाब सुनकर Abou Ben Adhem ने पूछा कि क्या इन लिस्ट में मेरा नाम भी है? तो मलाइक ने जवाब दिया कि नहीं, इसमें तो तेरा नाम नहीं है। तो Abou Ben Adhem ये सुनकर मजीद धीमे लहजे में क्या कहा, आइए सुनते हैं। But cheerily still and said, I pray thee then, मगर अब भी वो खुश था, मैं तुझसे इल्तिजा करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ। Write me as one that loves his fellow man, मेरा नाम उनमें लिख दे जो अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करते हैं। The angel wrote and vanished, फरिश्ते ने कुछ लिखा और गायब हो गया। The nex night, और फिर अगली रात, it came again with a great awakening light, वो दोबारा आया आंखों को बेदार करने वाली रोशनी के साथ। अब जब Abou Ben Adhem ने पूछा कि मेरा नाम है? तो उसने कहा नहीं है। तो Abou Ben Adhem ने मज़ीद इल्तिजा की कि मेरा नाम चलो खुदा से मोहब्बत करने वालों में नहीं है, तो जो अल्लाह से बंदों से मोहब्बत करते हैं उन लिस्ट में तो मेरा नाम लिख दो। तो फरिश्ते ने अपनी किताब में कुछ लिखा, फिर गायब हो गया। फिर अगली रात इतने बड़े नूर से आया, आंखों आंखों को बेदार कर दिया। And show the names whom love of God has blessed, और दिखाए उनके नाम जिनको अल्लाह की मोहब्बत से नवाजा गया था। And lo Ben Adhem's name led all the rest, और देखो Abou Ben Adhem का नाम सबसे सर फहरिस्त है। तो जब दूसरी रात मलाइक आया, पर नूर रोशनी के साथ आया, अपने साथ इतना इतना बड़ा नूर लेकर आया कि जो Abou Ben Adhem था वो अपने नींद से बेदार हो गया और उसको एक लिस्ट दिखाई जिसमें उन लोगों के नाम थे जो अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करते थे। फिर अल्लाह उन लोगों की वजह से उन लोग से मोहब्बत करता था। मकसद ये इसका ये है कि कोई बंदा अगर लोगों से मोहब्बत करता था तो अल्लाह ताला भी उस शख्स से मोहब्बत करता था। तो वो लिस्ट उसको दिखाई तो देखा कि Abou Ben Adhem का नाम जो था वो टॉप टॉप पर था। पहली जो लिस्ट, पहली पहली जो पोजीशन थी वो Abou Ben Adhem की थी। अब इससे स्टोरी से हमें ये सबक मिलता है कि हम लोगों से मोहब्बत करें, उनको तकलीफ़ न पहुंचाएं, उनको किसी किस्म का दर्द न दें और उनके मसाइल को हल करें। यही तो बेसिकली अल्लाह से मोहब्बत है। अगर नमाज़ पढ़ता है या रोज़े रखता है तो वो तो अगर उसने रियाया कर दी, दिखावे के लिए नमाज कायम कर दी, तो ये तो बिल्कुल भी कबूल ही नहीं होगी। लेकिन अगर इंसान अल्लाह ताला से सच्ची मोहब्बत कायम रखना चाहता है तो उसको लोगों से मोहब्बत करना चाहिए, उसको लोगों के मसाइल का हल ढूंढना चाहिए, लोगों की खिदमत करनी चाहिए जितना भी उसके बस में है। अल्लाह हाफिज़।